साथियों नमस्कार कल हमने आपको जानकारी दी थी कि अगर आप AI करवाते हैं तो वो कौन से स्टेफ है जो आप AI करवाते हैं वक्त फोलो कर लीजिए किसी भी सुरत में आपकी गायवेंस रिपीटर नहीं बनेगी और वो वीडियो अगर नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप किसक हमारे बुजुर्ग लोग या हमारे आसपास के जो जानकार हैं वो कहते हैं कि फर्स्ट टाइमर को अगर आप AI करवाओगे तो कई परकार के कॉम्प्लिकेशन्स हो सकते हैं हो सकता है कि वो प्रॉपर दूद ना दे और एक नहीं लिखा है और बड़ा यजीब कि वो नहीं दूद वो लगातार मेंटेन रखे कि किसी भी जुरुत में दूद बढ़ाईगी नहीं तो इसी पर मैं कंप्लीट चार्ज की करने वाला हूं कि आप फर्स्ट टाइमर की AI करवाएं या उसे क्रॉस करवाएं क्या बेटर रहेगा देखिए फर्स्ट टाइमर के लिए पहली बात क्रॉस या AI क्या बेटर रहेगा मैं आपको सीधा सा एक बात बताता हूं कि फर्स्ट टाइमर जो गाय या भेस होती है कटड़ी या बचड़ी होती है वो एक्चुली बिल्कुल फ्रेस होती है यानि उसको ना कोई infection होता है ना उसको किसी भी तरीकी कोई problem होती ह कुछ भी नहीं होता अगर वो proper heat में आ गई है तो कुछ भी नहीं लेकिन हम अंजाने में क्या करते हैं उसे sand से cross करवा देते हैं या बैसा चोड़ देते हैं उससे क्या होता है उससे होता है उसको संक्रमन अब फर्स्ट हाइमर के कई ऐसे कैसे जो repeater बन गई है किसा बार ब किस बहस को cross किया उसने या पता नहीं उसने किन-किन महसों को cross किया जिन से वहां infection आ गया और वो infection अब हमारी कचड़ी बचली में आ गया है तो इस infection से बचने का सबसे बड़ा तरीका है और वो है कि आप AI करवाने हैं अब AI में क्या मुसीबत हैं किसी भी सूरत में जो genetic उस बचली की है वो किसी भी सूरत में नहीं बदलेगी AI करवाने से यह आप मान के चलिए उल्टा अगर आप AI करवा रहे हैं तो उससे बहुत अच्छा नसल सुधार होगा तो नसल सुधार होने से जो कटड़ी बचली इसके पैदा होगी वो बहुत अच्छी होगी यानि उसक खुद की जैनेटिक डिफेक्ट हो जाएगी नहीं AI करने से ऐसा कुछ नहीं होता है AI करते वक्त भी वही स्पर्म चोड़ा जाएगा जो की NI यानि नेचुरल इंसिमिलेशन यानि जब हम सांड या मैसा चोड़ते हैं वो जो सीमन चोड़ता है अंदर उसमें भी वही स्पर होता है जो की AI में होता है कोई फरक नहीं है दोस्तों इस तरीके का गौद्रेशन अपने दिमाग में ना पा लें आप आराम से AI करवाईए AI करवाने के फाइद है ना कि नुकसान यानि आप अगर AI करवाते हैं तो इससे फाइदा होगा क्या फाइदा होगा पहली बात नहीं होगा और तीसरी बात जो कटड़ी बचली इदर उदर आप लेके जाते हैं बैसे के पास लेके जाते हैं तो कई परकार के इस्ट्रेश कई परकार की परेशानियां भुगती है वह AI में बिल्कुल भी नहीं होगी बस ध्यानी यह रखना है कि आपको अनुभोवी पस परेशे से माल लेजिए वो फर्स्ट टाइमर में सही जगें सीमन डिपोजिट कर नहीं पाते हैं और इसी सीमन डिपोजिट करने की जद्दो जहएद में कहीं नहीं गलती कर देते हैं और वहां से भी इंफेक्शन आ सकता है तो आप अनुभवी AI वरकर अनुभवी स्टाट हो रहा है उसको अगर आप जोइन करना चाहते हैं तो अभी से आप मैसेज कर दीजिए यह जो कॉंभव कोर से हर महीने की 25 तरह से शुरू होता है एक महीने में पूरे एक महीने में मात्र AI पीटी की बाते होगी complete AI और पीटी आपको सिखाई जाएगी अगर आप इ झालए टाएगी कि ऌह बाते होगी कोर से गिजस खूच है झालएches के नह बाते हैं ऑगगी कोर से ऑग़क स 도도 है कर दिजसाएगल कर दो intern whites important यहीत के पो जेदे हैं पूर पर आपब यहां हैंगी कर जगनी कर दुट होगगी कर घएगल कर दीजसा होगने कर दोस मैंशने हो